नमस्कार दोस्तों नामे मेरा रिश्यप सिंग और स्वागत है आपका हमारी टेल्स ओफिस्टी सिरीज में जहां भारत में इंपॉर्टेंट गवर्णर जनरल्स और वाइस रॉइस के सिग्निफिकेंट इवेंट्स को देख रहे हैं और आज हम समझेंगे पूरी कहानी और आज हम समझेंगे पूरी कहानी इंडियन नैशनल आर्मी की यानि की आईने अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर जोड सकते हो जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा तो चलिए समझते हैं इंडियन नैशनल आर्मी के गठन का की क इस सब को एक मास सिविल डिसोबीडियन मोव्मेंट स्टार्ट करना चाहिए पर यह रेजिलूशन पास ना हो सका तो नेता जी ने खुद से ही प्रोटेस्ट स्टार्ट कर दिया क्यालकटा में अगेंस्ट प्रपोजड मॉनुमेंट फॉर हॉलवल जिसके बाद नेता जी क को अरेश्ट कर लिया गया और उनको जेल में डाल दिया गया और जेल में ही सुबाश चन्दरबोष ह зак करते हैं साध दिनों तक जिस वजह से उनकी तबीय थराब होने लगती है तो बृटिशचंद्रबोष को यूवस अरे आरेना फृवस और नेता जी उन्होंने अपना अब जर्मनी में thousands of Indian soldiers as prisoners of war की तरह camp में थे ते, क्योंकि Germany Britain के against था और Indian soldiers Britain के बिहाव पे लड़ रहेते, तो इस वजे से Germany में बहुत से Indian soldiers prisoners of war की तरह camp में रह रहेते, अब सुभाष यंद बोस German authorities की support से इन prisoners of war को recruit करते हैं और एक army form करते हैं जिसमें 4500 soldiers थे और इस आर्मी का नाम था Free Indian Legion थे आप सोच रहे होंगे कि German authorities ने सुभाष चंदर बोस को support क्यों किया इसका अंसर है common enemy Germany और सुभाष चंदर बोस दोनों का ही common enemy था Britain that's why German authorities supported सुभाष चंदर बोस और सुभाष चंदर बोस की सोच यह थी कि इस आर्मी और German support से बोस इंडिया को आजाद करा देंगे बिटेन से पर यह जो सुभाष चंद बोस का डाउट हो गया जब उनकी meeting हुई Hitler से उनको समझ में आ गया कि Hitler पर भरोसा शायद नहीं किया जा सकता है क्योंकि Hitler का कोई भरोसा नहीं जापता बिटेन से अजादी मिलने के बाद Hitler कहीं इंडिया पर ही इन्वेड न करते हैं तो इस वज़े से नेता जी यह प्लान ड्रॉप करते हैं और February 1944 में जपान की तरफ निकलते हैं क्योंकि Second World War में जपान भी विटेन के गेंस था और Second World War के टाइम का जपान को आज के जपान की तरह समझने की गलती मत करना Second World War में एक इंडिरिस्टिक पावर था जपान अब जैसे इंडियन सोलजर्स प्रिजनर्स ओवर की तरह जर्मनी में थे उसी तरह बहुत से इंडियन सोलजर्स जापान में भी आज प्रिजनर्स ओवर की तरह थे जेली Pacific Ocean के बहुत से आइलेंड्स जैसे Singapore, Philippines, Malay, Burma क्योंकि 1942 तक जापान ने बहुत से Pacific Ocean के आइलेंड्स पे अपना कंट्रोल सेट अप कर लिया था अब मैंने आपको बताया कि 1943 में सुभास सेंद बोस जापान की तरफ रुख करते हैं पर पहले हम थोड़ा सा फ्लैश बैक में चलते हैं 1942 में क्या हूँ Revelation और सुभास जापनीज गवर्मन की सपोर्ट से इंजियन हिन्डिपेंडेन्स लीग को फॉर्म कते हैं और स्थि आपनीज जनर्ण मिलते हैं मोहन सिंग से मोहन सिंग मले पैंेन्सुला पर इंडियन सोल्ज़र्स को लीट कर रहेता तो राज बिहारी बोस मोहन सिंग से कहते हैं कि आप जितनी भी इंडियन प्रिजनर्स ओवर हैं उनके साथ मिलके इंडियन नैशनल आर्मी को फॉर्म करो और Mohan Singh फिर INA को फॉर्म करते हैं जितनी भी Indian Prisoners of War थे, Singapore, Malay और दूसरे South East Asian colonies के साथ और इस तरह INA तयार होती है, with Mohan Singh as Army General पर Mohan Singh को Japanese intentions पर डाउट होने लगा, जिस वज़े से बहुत से disagreements होने लगे Mohan Singh और Japanese leadership के बीचे, जिस वज़े से Japanese government ने वापस से Indian Prisoners of War को camps में डाल दिया, तो ये था flashback, अब 1943 में सुबास चंदर बोस जपान आते हैं और राज बिहरी बोस से मिलते हैं और कहते हैं, let's form INA again, और जुलाई 1943 में राज बिहरी बोस इंडियान इंडिपेंडेंस लीक का कंट्रोल देते हैं सुबास चंदर बोस और पर सुबास चंदर बोस रिवाइफ करते हैं इंडियन नाशनल आर्मी को आएने को हाला की financial support मिला था जापान और दूसरे South East Station countries से और सुबास चंदर बोस आएने की एक All Women Regiment भी form करते हैं जिसका नाम था रानी ओफ जासी रेजिमेंट जिसको लीड कर रहीं थी क्याप्टन लक्ष्मी स्वामी नाथनी रानी ओफ जासी रेजिमेंट की बात करें तो ये पूरी दुनिया की मिनिस्ट्री हिस्ट्री में पहली All Women Regiment थी और इस तरह की सोच तिर्फ गोस जैसे रेवल्यूशनरी रीडर ही रख सकते हैं और आइने की सबसे खास बात ये थी कि यहां पे कोई आइने में सब हिंदुस्तानी थे और सबका बस एक गोल था भारत की स्वतनतर था और आइने के दौरान ही सुबास चंद बोस टेमस नारा देते हैं जाने की तो मुझे पून दो और मैं तुम्हें आजाद ही दूरा और जो आइने थी वो फॉर्म हुई थी आजाद हिन गवर्मेंट के अंडर 1943 जापान कैप्चर करता है अंडवन और निकुबार आइलेंज को और यहाँ पर फिर जापान आजाद हिन गवर्मेंट को नॉमनल अथॉर्टी सटप करने का कंट्रोल देता है फिर एप्रिल 1944 आजाद हिन फॉर्ज अपनी पहली विक्तरी रेजिस्टर करती है भारत की धर्ती पर रेखायन मनिपूर और नागालेंड पर अपना कंट्रोल सटप करती है अजाद हिन फॉर्ज नागालेंड की कोहिमा और मनिपूर तक पहुच जाती है और मॉरन जो मनिपूर में एक जगा है वहां पर आएने पहली बार भारत का जंडा फेराती है भारत की धर्वी पर समय के साथ लोजिस्टिक्स की कमें होने लगी सब एरियास जो आएने और जापान फोर्स ने पर कंट्रोल में लिये थे वहां से उनको रिटीट करती है बिटिश फोर्स वाई एयर रेट्स और सेकेंड सेप्टेंबर 1945 सेकेंड वलबॉर खत्म होता है जिसमें लाइट पावर्स याने की बिटेन अमेरिका सोवियत की जी दिया जाता है और अगस्त 1945 में कबर आती है कि सुभास चंद बोस का प्लेन क्रेश हो गया और उनकी रिपोडेटली डेथ हो गया तो ये था पूरा इंडियन नाशनल आर्मी का सफ़र पर आएने का एक इंपॉर्टेंट कॉंट्रिबूशन था भारत की आजादी में की जाइने के कॉंट्रिबूशन को कभी भूलना नहीं चाहिए तो ये थी पूरी कहानी आजाद हिंद फॉच की अगर आपको ये सभी कॉंटेंट हेलफुल लग रहे है तो इनको शेयर करिएगा लाइक करिएगा और कमेंट करिएगा मिलते हैं लिनित गो के टेनियोर के सिग